नमस्कार मैं हूँ प्रिति सिंग और आप देख रहे हैं 1924 आईए रुक करते हैं खबरों की ओर एतिहासिक बस्तर दशेरा की तैयारियों पर आजसांसद दीपक बैश ने पत्रकार वारता ले दशेरा पर्व के दोरान बाहर से आय परियाटक श्रधालू एवं ग्रामण लोगों की जन भागिदारी काफी संख्या में रहती है दशेरा पर्व का आनंद पूरी सदभावना गरीमा के साथ निर्विग्न संपन कराया जा सके इस पर चर्चा की गई बतादे की दशेरा पर्व पर विशाल लकडी के रत की परिक्रमा करायी जाती है जिसे ग्रामण एवं आम जन रसी के सहारे गोल बाजार की परिक्रमा करायी जाती है यह परंपरा पिछले 600 वर्षों से अनवरत चारी है पिछले दो वर्ष कुरोना की वज़े से पावंदियों के साथ रत परिचालन हुआ परंतु इस वर्ष कुरोना के नियंतरण में होने से काफी भीड़भाड होने की संभावना है सांसत दीपक बेज ने कहा कुरोना गया नहीं है अता सभी को एहतियाद बरतने की जरूरत है ताकि पर्व का सभी श्रधा पूर्वक आनन ले सके खास कर माता दंतेश्वरी की दंतेवाडा से आगमन मावली परगाओ एवं आठ चको के विशाल रत परिचालन अंतिम दो दिन काफी भीड़भाड रहती है नवरातर का अंतिम दिवस होता है इस वज़े से मंदिरों में दुर्गा मंडपो एवं देशेरा देखने आए हुए देसी विदेशी परियतक सहित आम बस्तर के लोग भारी संख्या में शहर में होते हैं इस दोरान किसी को किसी प्रकार की पर कोरौनक का तो अभी से बढ़ा हुआ है नए समझता हुए इस समय काफी भीड़ होगी और रोनक अच्छा होगा और महाल अच्छा होगा और उत्सा भी अच्छा होगा लेकिन फिर भी मैं दसरा कमिटी के अद्देश होने के नाते फिर भी हम लोग भीड़ से जाने से बच यह ना चाही। फिर भी दसरह कमीटी जीलापरशासन लगाता और सम collaborate से बना के काम कर रही है। और मतलब भीड को नियंतेट करने के लिए और हर परिस्शिजिश्यों से निपटने के लिए जीलापरशासन शुख्षम है। और निशितरों से इसके लिए हम लोग लगाता सुचर रूप से हम लोग प्यों स्थक्र कर रहे हैं हमारे चैनल को लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना ना भूले